नमस्कार, Capital TV Bihar देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। बिहार में लोकसभा चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज होने लगी है। नीतीश ने ndagathbandhan का साथ छोड़कर एनडीए का दामन थाम लिया। एनडीए और ndagathbandhan में सीट शेयरिंग लगभग फाइनल हो चुका है। तमाम दल मतदाताओं को अपने पक्ष में करने के लिए तरह-तरह के हथकंडे अपना रहे हैं। जातीय जनगणना की रिपोर्ट जारी होने के बाद बिहार का जो सियासी समीकरण है वह काफी ज्यादा बदल गया है। बिहार में जातीय वर्चस्व की राजनीति 90 के दशक में खत्म ना होकर शिफ्ट हो रही थी। बिहार में पिछड़ी जातियों की गोलबंदी टूटने के साथ नीतीश और लालू का रास्ता भी धीरे-धीरे अलग हो गया। नीतीश कुमार की स्थिति ऐसी हो गई कि बिहार में नीतीश एक साथ लालू और भाजपा दोनों से लड़ नहीं सकते थे, इसलिए किसी के खिलाफ जाने के लिए उन्हें किसी न किसी के साथ जाना ही था। अब पिछले चुनाव पर अगर आप नजर डालें तो साल 2000 के विधानसभा चुनाव में नीतीश और भाजपा को 121 सीटों पर कामयाबी मिली। नीतीश कुमार बिना बहुमत के मुख्यमंत्री बन गए। बिहार में जब तक कांग्रेस सत्ता में रही, सवर्णों के हाथ में सत्ता आती रही। कांग्रेस की सरकार में ब्राह्मण, भूमिहार, राजपूत और कायस्थ का ही वर्चस्व रहा, जबकि इन जातियों की आबादी बिहार में मामूली सी है। लेकिन कांग्रेस का उस समय राजद के साथ जाना उसके लिए आत्मघाती कदम साबित हुआ। जितनी ऊंची जातियां कांग्रेस के साथ थी, सब के सब नीतीश कुमार के नेतृत्व वाले एनडीए की ओर चली गई। ऊंची जातियों को 2000 में लगा था कि लालू परिवार के शासन का लगभग अंत हो जाएगा, लेकिन कांग्रेस ने ऐसा होने नहीं दिया। ऐसे में ऊंची जातियों का कांग्रेस से नाराज होना बिल्कुल स्वाभाविक था। साल 2000 आते आते मंडल की राजनीति पूरी तरह से बिखर गई थी, लेकिन कमंडल की राजनीति अपनी गति से आगे बढ़ रही थी। कमंडल की राजनीति ने लालू से लड़ने के लिए नीतीश का नेतृत्व स्वीकार कर लिया था और नीतीश ने भी लालू को मात देने के लिए भाजपा का दामन थाम लिया। फिर नीतीश कुमार 2005 में बिहार के मुख्यमंत्री बन जाते हैं। कुछ समय को अगर छोड़ दें तो गठबंधन किसी के भी साथ हो, उस समय से आज तक नीतीश कुमार ही सीएम की कुर्सी पर रहे। नीतीश कुमार ने 2 अक्टूबर 2023 को जातीय जनगणना की रिपोर्ट जारी की तो इसे सीएम का 2024 के चुनाव से ठीक पहले का ट्रंप कार्ड माना गया था। तब नीतीश महागठबंधन सरकार का नेतृत्व कर रहे थे। जातीय जनगणना की रिपोर्ट ने मंडल कमीशन के दौर के बाद obc सियासत को गरमाने का नया रास्ता दे दिया। 1979 में पिछड़ी जातियों को आरक्षण देने के लिए मंडल कमीशन बनाया गया। इस आयोग ने obc वर्ग को आरक्षण देने की सिफारिशें की। आयोग ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि देश भर में obc की संख्या 52% है, उन्हें सरकारी नौकरियों में 27% आरक्षण दिया जाए।
बता दें कि मंडल कमीशन की अध्यक्षता बीपी मंडल ने की थी। आयोग ने साल 1980 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की और 1990 में इसे लागू किया गया था। आयोग की रिपोर्ट के विरोध में देश भर में विरोध प्रदर्शन हुए थे। 2011 में कांग्रेस की यूपीए सरकार ने भी सामाजिक आर्थिक जनगणना करवाई थी, लेकिन इसके आंकड़े जारी नहीं किए गए थे। जातीय जनगणना से पता चला कि राज्य में बहुसंख्यक हिंदू समुदाय की कुल जनसंख्या इक्यासी दशमलव नौ नौ प्रतिशत है। उसके बाद मुस्लिम सत्रह दशमलव सात जीरो प्रतिशत है। ईसाई, सिख, जैन और अन्य धर्मों से जुड़े लोगों की जनसंख्या एक प्रतिशत से भी कम है। बिहार में ओबीसी वोट बैंक की राजनीति अब महत्वपूर्ण हो गई है। अनुसूचित जाति, जनजाति की गिनती तो जनगणना में हमेशा से होती आई है। obc और दूसरी ऊंची जातियों की गिनती अलग से नहीं होती है। लोकसभा चुनाव में ओबीसी वोट बैंक की राजनीति महत्वपूर्ण होगी। पिछले दो लोकसभा चुनाव साल यानी कि 2014 और साल 2019 में ओबीसी वोट बैंक में बीजेपी ने अच्छी खासी सेंधमारी की। ओबीसी वोट बैंक को लेकर लोकसभा चुनाव में भाजपा नीतीश कुशवाहा मांझी के एनडीए में आने के बाद उतनी ही आश्वस्त है जितनी आश्वस्त अपर कास्ट के वोटरों को लेकर है। अपर कास्ट का वोट बैंक भाजपा के साथ हमेशा से रहा है, चाहे बीजेपी चुनाव हारे या जीते, लेकिन ओबीसी वोट के साथ बीजेपी अभी भी यह बात दावे के साथ नहीं कह सकती, उन्हें उस पर भरोसा है। ओबीसी में भी अपर ओबीसी जिसमें यादव हैं और लोअर ओबीसी हैं, भाजपा ने ओबीसी वोट बैंक में ज्यादा सेंधमारी लोअर ओबीसी में ही करने में सफलता पाई है। अपर ओबीसी अब भी लालू के राजद के साथ ही नजर आते हैं, जिसमें कि यादव शामिल है। साल उन्नीस सौ छियानवे से लेकर 2019 तक भाजपा का ओबीसी वोट शेयर 20 फीसद से बढ़कर सैंतीस फीसद हो गया है। वहीं क्षेत्रीय पार्टियों के लिए ये वोट शेयर इकतालीस फीसदी से घटकर छब्बीस फीसदी रह गया। साल 2020 में बिहार के विधानसभा चुनाव में 19 प्रतिशत ओबीसी वोट भाजपा को मिला और राजद को उनतीस फीसद। अब नीतीश एनडीए के साथ है। अपनी सोशल इंजीनियरिंग के जरिए नीतीश कुमार ने अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि ईबीसी के एक बड़े हिस्से को तोड़ दिया और उन्हें पिछड़े वर्ग की तुलना में स्थानीय निकायों और नौकरियों में ज्यादा आरक्षण दिया, जिससे इस वर्ग में नीतीश कुमार का प्रभाव काफी ज्यादा बढ़ गया है। ईबीसी के समर्थन की मदद से ही नीतीश कुमार बिहार में लालू प्रसाद यादव को सत्ता से बाहर कर पाए थे। सर्वे के अनुसार ईबीसी की आबादी छत्तीस दशमलव जीरो एक प्रतिशत है, वहीं पिछड़ा वर्ग की आबादी सत्ताईस दशमलव एक दो प्रतिशत है। यह ईबीसी के बीच नीतीश कुमार के दबदबे के कारण ही संभव है कि वह इतने लंबे समय से बिहार के मुख्यमंत्री बने हैं। उपेंद्र कुशवाहा, जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी के साथ होने से बिहार में भाजपा के पक्ष में जातीय गोलबंदी होने की उम्मीद राजनीतिक विश्लेषक मानते हैं। बिहार के सत्तारूढ़ गठबंधन की बात करें तो इसमें जदयू बीजेपी को अब लग लगा है कि जातीय समीकरण के बल पर विपक्षी गठबंधन समेत राजद का सफाया किया जा सकता है।
अब अगर पूरे बिहार के जातीय समीकरण की बात करें तो कहीं ना कहीं यह बात देखने को मिल रही है कि पहले से सवर्ण वोटर तो एनडीए के साथ थे ही, लेकिन अब obc जो है वह भी कहीं ना कहीं भाजपा के पक्ष में आ रही है और लोअर obc जो है उनके वोट बैंक में सेंधमारी करने में भाजपा पूरी तरह से सफल होती हुई नजर आ रही है। वहीं जो ईबीसी बच जाता है उसमें कहीं ना कहीं नीतीश कुमार की पकड़ मजबूत है। तो इस तरह विपक्षियों को मात देने के लिए सारे अगर जातियों के समीकरण को मिला दे तो कहीं ना कहीं एनडीए काफी ज्यादा मजबूत नजर आ रही है। तो आपको क्या लगता है, क्या इस समीकरण से 2024 के चुनाव में भाजपा विरोधियों को मात दे पाएगी? पूरा एनडीए मिलकर क्या ndagathbandhan को मात दे पाएगा? आप अपने विचारों को कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।